आने वाले चुनाव में बिहार की राजनीति किस तरफ करवट ले सकती है?
आने वाले चुनाव में देखिए, भाजपा मजबूत होगी अगर भाजपा स्वयं को सिंगल पार्टी मान के चले कि हमें गठबंधन नहीं करना है, हमें खुद ही करना है। और अमित शाह की रैलियां आप देखिए बिहार में पिछले कुछ समय में, जबकि अभी तो चुनाव भी नहीं है, अमित शाह इतनी बार गए हैं, तो अमित शाह का कहीं भी जाना विरोधी पार्टियों के लिए कोई शुभ समाचार लेकर के नहीं आता है। तो आप देखेंगे कि जदयू में फाड़ होगी, या तो तीन ऑप्शन बनते हैं, तीन विकल्प है। एक है कि नीतीश कुमार संन्यास ले लें, बोले कि भाई आप 22 साल मुख्यमंत्री रहे, अब आप हट जाइए और अपनी पार्टी के सपोर्ट से आप भाजपा का मुख्यमंत्री होगा, आपके कुछ मंत्री होंगे और ऐसे चलाइए, मेन विपक्ष जदयू और राजद और कांग्रेस बन जाएगा ऐसे करके, क्योंकि बिहार की स्थिति वैसी है, दो पार्टी जो आएगी वो सरकार बना लेगी। एक तो ये विकल्प है। दूसरा विकल्प है कि इनकी पार्टी के दो टुकड़े होंगे, मतलब ऑफिशियली दो टुकड़े हो जाएंगे। एक जो जदयू में नीतीश के लॉयलिस्ट हैं वो रहेंगे और दूसरा जिनको अपना फ्यूचर कहीं और दिख रहा है तो वो अलग होंगे। तीसरा ये विकल्प है जो एनसीपी वाला, कि आप नाम का पार्टी वाला बन के रह जाएंगे। इसका कारण भी मैं बता देता हूं दर्शकों को, क्योंकि सत्रह एमपी हैं जदयू के। एमपी कैसे बने? मोदी जी के नाम पे। अब सत्रह एमपी में से अभी प्रशांत किशोर का भी आपने सुना होगा, बोल रहे हैं कि पांच भी सीट इनको नहीं आनी है दो हज़ार चौबीस के चुनाव में। उसके साथ ही आप विधानसभा चुनाव भी तो मोदी के ही नाम पे लड़े थे कि अस्सी हज़ार करोड़ की योजना दे दी, ये दे देंगे वो दे देंगे। तो जो ऑलरेडी विधायक हैं वो तो देखेगा ना कि भाई हम कैसे जीते, हम अपने काम से तो जीते नहीं। तो उस कारण भी वो चाहेंगे कि नहीं यार भाजपा ज़्यादा अच्छा विकल्प है तो हम उसके साथ हो लेते हैं। तो आपको बिहार की राजनीति में यही सब दिखेगा दो हज़ार पच्चीस में, दो हज़ार चौबीस में ही आपको दिख जाएगा कि नीतीश कुमार पॉलिटिकल रेलेवेंस उनका समाप्त हो चुका होगा, उनको उतनी सीटें नहीं आएंगी, उनका पार्टी में अपना कद लगातार झुकता चला जाएगा। और तेजस्वी ने और लालू ने ये इंश्योर किया है कि वो उस तरह को खाली मुँह ठोकवा बोलते हैं ना बिहार में, वही बन के रह गए, उसके आगे वो कुछ भी नहीं है।
आप इनके विचारों और बातों से कितना सहमत हैं? अपनी राय हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। देखते रहें Sach talks. जय हिंद।